नमस्ते। पिछले वीडियो में हम लोगों ने mahattam_Samapawartak को गुणनखंड विधि से निकालना सीखा था और आज के इस वीडियो में हम लोग mahattam_Samapawartak को भाग विधि से निकालना सीखेंगे, मस को भाग विधि से निकालना सीखेंगे। जानेंगे कि कौन सा नियम होता है जिससे हमारा मस ज्ञात हो सकता है आसानी से। ठीक है, तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। आइए शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर कुछ अंक लिखे हैं जो कि प्रश्न के तौर पर है। हम बारी बारी से इन प्रश्नों को लेंगे और हल करके बताएंगे कि कैसे ज्ञात करा जा सकता है मसा को भाग विधि से। ठीक है, तो आइए पहला प्रश्न लेते हैं। बारह और पंद्रह यहाँ पर है, बारह है और पंद्रह है। देखिए क्या होता है, सर्वप्रथम हम छोटी संख्या को लेते हैं जिससे हम बड़ी संख्या में भाग देंगे। छोटी संख्या को लेकर उससे बड़ी संख्या में भाग देंगे। ठीक है, और यदि कट जाता है, पूरी पूरी विभाजित हो जाता है भाग देने पर, तो वह संख्या मस हो जाएगा, अन्यथा शेषफल बचता है तो हम शेषफल से भाग देना प्रारंभ कर देते हैं। और यदि शेषफल से कट जाता है तो हम उसी को मस मान लेते हैं, वही हमारा वही हमारा उत्तर होता है। ठीक है, तो ध्यान दीजिए, तो छोटी संख्या क्या है, बारह है, तो बारह से हम भाग देंगे पंद्रह में, पंद्रह बड़ी संख्या है। ठीक है, तो बारह एक का बारह, ये तीन शेषफल आया। अब देखिए यहाँ तो विभाजित नहीं हुआ पूरी पूरी तरह से, इसलिए हम तीन से भाग देना प्रारंभ कर देंगे, शेषफल से भाग देना प्रारंभ कर देंगे। ठीक है, तो शेषफल से भाग दीजिए, किसमें देंगे, पंद्रह में देंगे, तो तीन पंजे पंद्रह। देखिए शेषफल से कट गया पूरी तरह से, इसलिए हमारा मसा क्या हो जाएगा, मस तीन हो जाएगा। और जो मस तीन है वो बारह को भी काट देगा और पंद्रह को भी काट देगा। ठीक है, हम थोड़ा देख लेंगे कि तीन जो है हमारा जो हमारा उत्तर आ रहा है वो बारह और पंद्रह को काट दे रहा है कि नहीं। ठीक है, और यहाँ पर काट देगा, तीन चौके बारह और तीन पंजे पंद्रह, अर्थात हमारा मस क्या हो जाएगा, मस हमारा हो जाएगा तीन। ठीक है, बहुत ही आसान है, हल्का सा दिमाग लगाएंगे तो आराम से आ सकता है। ठीक है, आगे देखिए दूसरा प्रश्न हम लेंगे पंद्रह, पच्चीस और तीस को। अगले प्रश्न अगला प्रश्न हमारा है पंद्रह, पच्चीस और तीस, इसको ले लीजिए, पंद्रह, पच्चीस और तीस। यहाँ हम मस ज्ञात करेंगे, देखेंगे कि कौन सी संख्या है जो छोटी है। छोटी संख्या कौन सी है, पंद्रह है, तो पंद्रह से हम भाग देंगे एक बार पच्चीस में, उसके पश्चात तीस में। यदि नहीं कट रहा है, शेषफल बच रहा है, तो शेषफल से काटना प्रारंभ कर देंगे। ठीक है, तो पंद्रह लीजिए, पंद्रह से पच्चीस में भाग दीजिए, तो पंद्रह दूनी तीस, दो बार में ज़्यादा हो जाएगा, एक बार में भाग ले जाएंगे, पंद्रह एक का पंद्रह, क्या बचेगा, दस शेषफल बच रहा है। पाँच में से पाँच गया शून्य, दो में से एक गया एक, दस शेषफल बच रहा है, पूरी तरह विभाजित नहीं हो रहा है, तो हम शेषफल से भाग देना प्रारंभ कर देंगे। ठीक है, तो पच्चीस में दीजिए दस से भाग, पच्चीस में तो दस दूनी बीस, दस चाहे तीस, तीन बार में ज़्यादा हो रहा है इसलिए हम दो बार भाग ले जाएंगे। दस दूनी बीस, पाँच, यहाँ भी शेषफल बच गया, अब इससे हम भाग देंगे, ठीक है। जितने भी शेषफल आते रहेंगे हम शेषफल से भाग देना प्रारंभ करते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच शेषफल आया तो हम पाँच से काटना प्रारंभ कर देंगे। पाँच में भाग दीजिए पच्चीस से, फिर से पच्चीस से भाग देंगे, पच्चीस में भाग देंगे पाँच से, तो क्या आएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस। देखिए यहाँ पर कट गया, यहाँ पर शेषफल ने काट दिया है। तो शेषफल जो है था पाँच था शेषफल, उसी से हम काटना प्रारंभ किए थे, तो पाँच से कट गया यहाँ पर, तो पाँच हमारा क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा मस। अच्छा एक बार देख भी लिया कीजिए कि पूरी तरह कट कट रहा है कि नहीं, ये अंक जो है पाँच है वो सबको काट दे रहा है कि नहीं, यहाँ पर काट दे रहा है, ठीक है। पाँच से काटेंगे पंद्रह सौ तो पंद्रह कट जाएगा, पाँच से पंद्रह, पाँच से पच्चीस काटेंगे तो पच्चीस भी कट जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच से तीस काटेंगे तो तीस भी कट जाएगा, पाँच छक्के तीस, ठीक है। तो मस हमारा क्या हो जाएगा, मस हमारा होता है पाँच। आ रहा है समझ में? आगे देखिए एक सौ साठ, एक सौ अस्सी और एक सौ बीस का हम मस निकालेंगे बिल्कुल आसान तरीके से भाग विधि द्वारा, ठीक है। तो वही नियम है, सर्वप्रथम हम छोटी संख्या लेंगे, छोटी संख्या से बड़ी संख्या में भाग देंगे। यदि भाग देने पर पूरी तरह से कट जा रहा है तो हम उसको मस मान लेंगे। यदि पूरी तरह से नहीं कट रहा है, शेषफल आ रहा है, तो हम शेषफल से काटना प्रारंभ कर देंगे। और शेषफल में से काटने पर यदि पूरा पूरा कट जा रहा है तो वह शेषफल हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा, ठीक है, मस हो जाएगा। तो यहाँ सबसे छोटी संख्या क्या है, एक सौ बीस है। एक सौ बीस से काटिए, किसको काटेंगे, एक सौ साठ को। एक सौ बीस दूनी दो सौ चालीस ज़्यादा हो जा रहा है, एक बार ले जाएंगे तो एक सौ बीस एक का एक सौ बीस, क्या आया उत्तर, चालीस उत्तर आया, ठीक है, चालीस उत्तर आया। उत्तर नहीं आया, शेषफल आया। अब शेषफल आया है तो शेषफल से हम काटना प्रारंभ कर देंगे, ठीक है। तो चालीस से काटिए एक सौ अस्सी को, एक सौ साठ को, या किसी को काट लिए कोई दिक्कत नहीं, एक सौ एक सौ साठ को काटिए तो चालीस चौके एक सौ साठ होता है, चालीस चौके एक सौ साठ होता है। भाग देकर देख लीजिए, गुणा करके देख लीजिए, चालीस चौके एक सौ साठ, चार बार भाग गया और यह काट दिया, यह पूरी तरह विभाजित कर दिया। ये जो चालीस है वो एक सौ साठ को पूरी तरह विभाजित कर दिया। अब हम देखेंगे कि जो चालीस है वो इसको काट दे रहा है कि नहीं, एक सौ अस्सी को काट दे रहा है कि नहीं। तो चालीस से एक सौ अस्सी में भाग दीजिए तो चालीस चौके एक सौ साठ और चालीस पंजे देखें कितना आ रहा है, चालीस पंजे कितना आ रहा है, पाँच चौके दो सौ आ जा रहा है, दो सौ अधिक है। तो कितनी बार भाग ले जाएंगे हम, चार बार भाग ले जाएंगे। तो चालीस चौके एक सौ साठ, ये आया शून्य, ये दो आया, ये कट गया। क्या मिला शेषफल हमको, बीस मिला हमको शेषफल। अर्थात जो चालीस है वो हमारा उत्तर नहीं होगा। चालीस एक सौ साठ को तो काट दे रहा है परंतु एक सौ अस्सी को नहीं काट पा रहा है। इसलिए मैं कह रहा था कि जो शेषफल आया है वो एक अंक को काट दिया तो इसका मतलब यह नहीं कि वो शेषफल हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। देखिए कि सभी को काट दे रहा है कि नहीं, यदि सभी को काट दे रहा है तभी वह उत्तर होगा, अन्यथा नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर चालीस जो था वो देखिए पहले शुरू से एक सौ बीस जो है उसको हम भाग दिए किसमें, एक सौ चालीस में, एक सौ साठ में भाग दिए, तो शेषफल क्या आया, चालीस हमारा शेषफल आया। और उसके पश्चात पुनः हमने चालीस से भाग देना प्रारंभ किया एक सौ साठ में, तो चार चार बार गया और पूरी तरह विभाजित कर दिया। तो यहाँ पर हम म से लिख सकते थे चालीस, परंतु नहीं लिखेंगे क्योंकि चालीस जो है वो एक सौ अस्सी को नहीं काट पा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, जो चालीस है वो एक सौ अस्सी को नहीं काट पा रहा है, इसलिए हम क्या किससे भाग देना प्रारंभ कर देंगे, शेषफल से, अर्थात बीस से भाग देना प्रारंभ कर देंगे। तो बीस से भाग देंगे किसमें, किसी में दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, एक सौ अस्सी में दीजिए, यहाँ पर एक सौ अस्सी था उसी में दीजिए, एक सौ अस्सी में दीजिए। तो बीस का पहाड़ा कितने पढ़ेंगे, बीस के बीस, बीस दूनी चालीस पढ़ लीजिए पहाड़ा, बीस नौया एक सौ अस्सी, बीस नौया एक सौ अस्सी होगा, बीस नौया एक सौ अस्सी, बीस नौया एक सौ अस्सी। तो ये यह पूरी तरह विभाजित कर दे रहा है। तो यह जो है बीस जो है एक सौ अस्सी को पूरी, पूरी तरीके से विभाजित कर दे रहा है, बीस नौया एक सौ अस्सी। तो हम देखेंगे कि बीस इसको काट दे रहा है, इसको काट दे रहा है, इसको काट दे रहा है, तभी वो उत्तर होगा, नहीं तो नहीं होगा। बीस इसको काट देगा, ठीक है, बीस अट्ठे एक सौ साठ, बीस नौया एक सौ अस्सी और बीस छक्का एक सौ बीस, बीस छक्का एक सौ बीस, ठीक है। जो बीस है वो सबको काट दे रहा है, इसलिए बीस क्या हो जाएगा हमारा, मस हो जाएगा, मस क्या हो जाएगा हमारा, बीस हो जाएगा, ठीक है। और जो यहाँ पर दो प्रश्न हैं, चौथा और पांचवा, यह आपके लिए गृह कार्य है, होमवर्क है, यह आप लोग कीजिए और उसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, मैं उसका जवाब देने का प्रयत्न प्रयत्न करूंगा कि उत्तर सही है अथवा गलत है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी, मस निकालना आ गया होगा भाग विधि से। यदि ऐसा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और यदि नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी को दबा लीजिए और ऑल पर क्लिक कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए और ध्यान से समझते रहिए।